So hello guys, my name is Sanjeev Pandey और स्वागत है आपका अपने प्यारे से चैनल में, खूबसूरत से चैनल में JR Tutorials में। Okay, so we have started the 11th physics, जो कि बहुत एक्साइटिंग बात है कि हम लोग ने 11th physics start कर दिया है। ओके, 11th physics में हम लोग ने बेसिक चीजें देख ली थी, बेसिक लाइक हम लोग ने स्टार्ट किया था what is unit and measurement. Okay, we have started the unit and measurement. Okay, अब यूनिट एंड मेजरमेंट में सबसे बड़ा कंसर्न सबका क्या आ रहा था, what is the biggest concern, that what is quantity. देखो, मैंने ऐसा एज्यूम कर लिया था कि तुमको क्वांटिटी पता होगा, that's why मैंने क्वांटिटी के बारे में डिस्कशन नहीं किया, क्योंकि ऑलरेडी हम लोग वो एट्थ नाइन टेंथ में पढ़ते आते हैं, इसलिए हम लोग ने क्वांटिटी के बारे में डिस्कशन नहीं किया। बट आज हम लोग करने वाले हैं क्वांटिटी के बारे में डिस्कशन कि क्या होता है क्वांटिटी। ओके, क्वांटिटी क्या चीज है। देखो, क्वांटिटी एक ऐसी चीज है जिसको हम लोग फिजिकली मेजर कर सकते हैं, फिजिकली नाप सकते हैं। That's why this quantity is also called as physical quantity, इसीलिए इसको फिजिकल क्वांटिटी भी बोला जाता है, हाँ या ना? ओके, इसीलिए उसको फिजिकल क्वांटिटी भी बोला जाता है। Let us take example. Okay, let us take example like, uh, सब लोग को फीलिंग है, यस और नो? ओके, uh, किसी को प्यार का फीलिंग है, किसी को प्यार का ही फीलिंग है, हाँ यस, किसी को गुस्से का फीलिंग है, ओके, किसी को, uh, सैडनेस का इमोशन है। So that feeling, that emotion can not be measured, वो मेजर्ड नहीं हो सकता। अब वो मेजर्ड नहीं हो सकता तो उसको हम लोग फिजिकल क्वांटिटी नहीं बोल सकते। But at the same time क्या मैं ये लेंथ मेजर कर सकता हूं? The answer is yes. क्या मैं अपना वेट मेजर कर सकता हूं? The answer is yes. क्या मैं इस बोर्ड के ऊपर कितना फोर्स लगा रहा हूं ये मेजर कर सकता हूं? The answer is yes. तो ऐसी कोई भी क्वांटिटी जिसको हम लोग मेजर कर सकते हैं, that quantity is called as physical quantity. बात समझ में आ गई क्वांटिटी क्या होता है? पहला क्वेश्चन क्लियर हुआ सबका। The next, uh, next question is not next, that is next question is what is unit. देखो यूनिट की कहानी क्या है, जैसे हम लोग ने लास्ट लेक्चर में डिस्कस किया था कि क्वांटिटी तो पता है, बट उसको पहचानेंगे कैसे कि ये कौन सी क्वांटिटी है। ओके, उस क्वांटिटी को पहचानने के लिए जो चीज इस्तेमाल होती है that is unit, that is unit. Okay, let us take example, let us take example. अगर मैंने तुमको बोला कि okay buy buy sugar okay 5, okay मैंने तुमको बोला कि शुगर खरीदना है तुमको 5, सिर्फ 5 शुगर खरीदना है। तो अब ये 5 से तुमको क्लियर आइडिया आ रहा है क्या कि कितना खरीदना है? जरा सोचो, 5 लीटर खरीदना है, लीटर खरीदना है, 5 मीटर क्यूब खरीदना है, 5 सेंटीमीटर खरीदना है, 5 केजी खरीदना है, 5 न्यूटन खरीदना है। इससे कुछ आइडिया आ रहा है क्या? 5 can be anything, 5 can be a number, it is a just a number. तो मुझे उससे आइडिया नहीं आ रहा है। अब देखो, अब तुमको फटाक से आइडिया आ जाएगा, अब तुमको फटाक से आइडिया आ जाएगा। अब यहां पे क्या हो जाएगा, अब यहां पे हो जाएगा, यहां पे मैं तुमको बोलता हूं कि 5 केजी खरीदना है, तो फटाक से क्लियर हो जाएगा कि ये क्या है, मास है, यस और नो। मतलब जैसे ही मैंने यहाँ पे केजी लगाया, जैसे ही मैंने यहाँ पे केजी लगाया, फटाक से मेरा डाउट क्लियर हो गया और मुझको फटाक से समझ में आ गया कि ये कौन सी क्वांटिटी है, ये क्वांटिटी है मास की, हाँ या ना। ये कौन सी क्वांटिटी है, ये क्वांटिटी है मास की। तो व्हाट इज फिजिकल क्वांटिटी? ऐसी क्वांटिटी जिसको मेजर किया जा सकता है, ओके, जिसको हम लोग मेजर कर सकते हैं, जैसे इमोशंस, लव, फीलिंग, ये सब मेजर नहीं होती, तो ये फिजिकल क्वांटिटी नहीं हुई। But length, mass, weight, okay, force हो गया, मोमेंटम हो गया, परमिटिविटी हो गया, परमेबिलिटी हो गया, कितने नाम है, पूरा मतलब मेरा लेक्चर खत्म हो जाएगा लेकिन नाम खत्म नहीं होंगे, इतने नाम है हमारे पास जिसको हम लोग मेजर कर सकते हैं। ओके, सो अब उस मेजर करने के लिए, उसको पहचानने के लिए कुछ तो चाहिए, उसको बोलते हैं हम लोग यूनिट। जैसे यहाँ पे हम लोग ने लगा दिया 5 केजी, तो 5 केजी से मुझे समझ में आ गया कि वो क्या है, वो मास है। 5 केजी से क्या समझ में आ गया कि वो मास है। क्लियर? अभी बात समझ में आ गया रहेगा सबको? चलो बहुत बढ़िया। ओके, कमेंट सेक्शन में बता देना समझ में आ गया कि नहीं समझ में आ गया। ओके चलो, ओके, अब हम लोग नेक्स्ट टॉपिक पे बढ़ेंगे। नेक्स्ट टॉपिक, जैसा हम लोग ने लास्ट लेक्चर में यूनिट एंड डायमेंशन का लाइक, uh, यूनिट वाला पार्ट हम लोग ने कवर कर लिया था, बट वापस हम लोग एक बार वो रिवाइज कर लेंगे, तुम लोग के लिए वापस वो चीज एक बार रिवाइज होगी। देखो यहाँ पे तो हम लोग ने यूनिट वाला जो पार्ट है वो पढ़ लिया था, यूनिट वाला पार्ट हम लोग ने क्या किया था, पढ़ लिया था। ओके, अब यूनिट के लिए, यूनिट के लिए, यूनिट के लिए हमारे पास 7 बेसिक यूनिट, या फिर उसको बोलते हैं फंडामेंटल यूनिट, ये हम लोग ने पढ़ा था। ये सुनो, वी हैव बेसिक 7 ऐसी क्वांटिटी है हम, हमारे पास 7 ऐसी क्वांटिटी है जो किसी और क्वांटिटी पे डिपेंड नहीं होती, उसको हम लोग बोलते हैं बेसिक क्वांटिटी या फिर फंडामेंटल क्वांटिटी। कौन कौन सी वो क्वांटिटी थी, फटाक से वीडियो पॉज करो और 7 के 7 क्वांटिटी लिस्ट होने चाहिए, कमेंट सेक्शन में सातों के सातों क्वांटिटी लिस्ट में होने चाहिए। ओके चलो, जो सही आंसर देगा उसको गिफ्ट है मेरी तरफ से, याद रखना। क्या गिफ्ट है, वो सरप्राइज है, वो सरप्राइज है। चलो, सो क्वांटिटी क्या हो जाएगा, लेंथ, ये क्वांटिटी की बात हो रही है। नेक्स्ट मास, यस तुम लोग बताओगे। नेक्स्ट तुम लोग बताओगे फटाफट, yes very good, that is time. Next is temperature, yes. Next is electric current, बहुत बढ़िया। ओके नेक्स्ट इज, इसके बाद क्या था, दो एक्स्ट्रा थे, यस और no, amount of substance. Next is luminous intensity, luminous intensity. So we have seven fundamental, we have seven fundamental quantities. देखो first, second, third, fourth, fifth, sixth, seventh, बराबर।
ओके, अब ये सेवन क्वांटिटी को पहचानेंगे कैसे? पहचानेंगे उसके यूनिट से। यूनिट क्या होगा? फटाफट, हम लोग ने लास्ट लेक्चर देखा है, यूनिट क्या होगा? फटाफट पीछे वाला वीडियो देख के आओ और फटाक से यूनिट का आंसर दो। क्या होगा? देखो, लेंथ को मेजर करते हैं किसमें? मीटर में। मास को मेजर करते हैं किसमें? केजी में। टाइम को मेजर करते हैं किसमें? सेकंड में। टेम्परेचर को मेजर करते हैं किसमें? केल्विन में। इलेक्ट्रिक करंट को किसमें मेजर करते हैं? एम्पियर में। अमाउंट ऑफ सब्सटेंस को मोल में। ल्यूमिनस इंटेंसिटी को कैंडेला। और हम लोग ने ये चीज भी डिस्कस किया था कि यहां पे केल्विन को कैपिटल क्यों आया, हम लोग ने देखा था ये चीज, यस और no, why kelvin and ampere is written in capital and metre, KG, second ये स्मॉल में है। तो जब कभी भी, जब कभी भी किसी साइंटिस्ट का नाम आएगा, यूनिट में अगर किसी साइंटिस्ट का नाम आएगा, ओके, तो उसको हमेशा हम लोग कैपिटल फॉर्म में लिखेंगे, ओके, because वो नाउन है ना। तो यहां पे केल्विन, केल्विन साइंटिस्ट है, यस और नो, तो उनका जो नाम आएगा वो कैपिटल में आएगा। एम्पियर ये भी एक नाउन है, ये भी एक साइंटिस्ट है, तो उनका भी जो नाम आएगा वो कैपिटल आएगा। Same as joule, okay, energy का यूनिट होता है, एनर्जी हम लोग आगे पढ़ेंगे, तो एनर्जी का यूनिट होता है जूल, ओके, तो जूल को भी हम लोग कैपिटल लिखते हैं। बात समझ में आ रहा है कि नहीं समझ में आ रहा है? Okay, so these are the seven basic fundamental unit. हाँ, अगर ये बेसिक फंडामेंटल यूनिट क्लियर है ना, तो इसके बाद जो टॉपिक है that is dimension, वो तो एकदम ही जबरदस्त होने वाला है, वो तो बहुत ही मजेदार होने वाला है। ओके, चलो फटाफट ये नोट डाउन कर लो, फटाफट ये नोट डाउन कर लो। नेक्स्ट फिर आगे बढ़ते हैं अपन। कर लिया नोट डाउन? चलो बहुत बढ़िया। नेक्स्ट, आज हम लोग बात करने वाले हैं डायमेंशंस की। ओके, यूनिट का हम लोग ने ऑलरेडी हमारे पास वीडियो पड़ा हुआ है, एकदम डिटेल में वीडियो सारा, तो वो देख लेना, फिर यहां पे आना, that is dimension वाला पार्ट, क्योंकि ये बहुत मजेदार होने वाला है। देखो डायमेंशन क्या होता है, डायमेंशन क्या होता है, तो अगर मैं बात करूं लेंथ की, ओके, अगर मैं बात करूं लेंथ की, तो what is the unit of length, what is the unit of length, length, length का यूनिट क्या हो जाएगा? तो मुझे कोई बच्चा बोलेगा कि सर लेंथ का यूनिट होता है metre, answer is correct. Okay, अब कोई बच्चा मेरे पास आएगा बोलेगा सही है सेंटीमीटर भी होता है unit, the answer is also correct, yes और नो। कोई आके बोलेगा सर मिलीमीटर होता है, the answer is also correct. कोई मुझे आके बोलेगा सर किलोमीटर होता है, the answer is also correct. कोई मुझे बोलेगा सर माइल्स होता है, the answer is also correct. Miles, M I L E S, miles, the answer is also correct. अब जब सारे आंसर करेक्ट हैं तो इनमें से क्या चलेगा, इनमें से क्या चलेगा? तो ये डिसाइड हुआ, ऐसा डिसाइड हुआ कि क्यों ना हम यूनिट के बजाय, क्यों ना हम यूनिट के बजाय लेंथ को एक सिंबल दे दे। लेंथ को क्या करे, एक सिंबल रिप्रेजेंटेशन दे दे, उसको एक सिंबॉलिक फॉर्म में रिप्रेजेंट करे, and that symbolic form is called as dimension of that quantity. That symbolic representation is known as the dimension of that quantity. बात समझ में आ रही है? ओके, डायमेंशन लाने का कारण क्या था, डायमेंशन क्यों आया गया वो समझा सबको? ओके, बहुत बढ़िया। देखो डायमेंशन क्या होता है वो हम लोग समझेंगे। डायमेंशन क्या होता है? So the dimension of physical quantity, the dimension of physical quantity कैसे डिफाइन करेंगे इसको? Are the power, to which the concern fundamental unit must be raised in order to obtain the unit of the given fundamental quantity. क्या सर क्या पढ़ लिया, ऊपर से गया, कुछ समझ में नहीं आया, समझाएँगे। अब इधर आओ, इधर आओ, चलो ओके। अब ये, ये, ये रटने की जरूरत नहीं है, इसको समझने की जरूरत है, और समझेंगे तो बहुत मजा आएगा इस चीज को। ओके? देखो ये क्या चीज लिखा हुआ है, मान लो एक अगला स्लाइड की कहानी पढ़ते हैं। डायमेंशन की कहानी क्या होती है, देखो जैसे मान लो कि मैं लेंथ की बात कर रहा हूं, तो लेंथ का मान लो डायमेंशन है एल, और इसको बेसिकली लिखते हैं एल वन, मतलब उसका पावर वन होता है। उसका पावर क्या होता है, वन होता है। मतलब लेंथ किसके ऊपर डिपेंड कर सकता है, लेंथ मात्र सिर्फ लेंथ के ऊपर डिपेंड कर सकता है। अब ऐसा है क्या कि मान लो ये मेरा फाइव सेंटीमीटर का, मान लो फाइव सेंटीमीटर का मार्कर है, अब इस मार्कर को मैं दस घंटे के लिए रख देता हूँ, क्या कर देता हूँ, दस घंटे के लिए अपने तिजोरी में बंद करके रख देता हूँ, और बाद में जाता हूँ उस तिजोरी को खोलता हूँ, देखता हूँ इसके अंदर कि भाई ये दस का बीस हो गया, होगा क्या? ये पांच का दस हो गया, होगा क्या? नहीं होगा ना। ये पांच सेंटीमीटर का पांच सेंटीमीटर ही रहेगा, मतलब समय कितना भी जाए ये लेंथ समय पे तो डिपेंड नहीं कर रहा है, तभी तो उसको फंडामेंटल क्वांटिटी बोलते हैं। समझो इस चीज को भाई, फंडामेंटल क्वांटिटी मतलब एक क्वांटिटी दूसरे क्वांटिटी पे डिपेंड नहीं कर रही है। बात समझ में आ रही है? देखा, अब ये जो मुस्कुराहट आ रहा है ना तुम लोग के मुंह पे, ये बता रहा है कि तुमको समझ में आ रहा है। देखो यहाँ पे, okay, so what is dimension? Dimension is nothing but to represent, to represent the one derived quantity. भाई ये जो डिराइव्ड क्वांटिटी है ये मेरे फंडामेंटल क्वांटिटी पे कितना डिपेंड करती है, कितना पावर डिपेंड करती है। इसका मतलब क्या है, मान लो कि अगर मैं तुमको बोलूं let us consider area, okay, area, so area is the derived quantity. जो एरिया है ये क्या है, ये एक डिराइव्ड क्वांटिटी है। Area is the derived quantity. Derived quantity क्या होता है, इसके पहले वाला लेक्चर नंबर वन देख लो फटाक से, समझ में आ जाएगा, सारा कंसेप्ट समझ में आ जाएगा। What is derived quantity? देखो area is the derived quantity because area किस पे डिपेंड करता है, एरिया डिपेंड करता है लेंथ इनटू ब्रेथ पे, हाँ है ना, लेंथ इनटू ब्रेथ, यही एरिया। अब यहां पे देखो, अब यहां पे देखो, अब यहां पे ध्यान से देखना, इस चीज को समझने की कोशिश करो। ये जो लेंथ है, ये जो लेंथ है, ये तो लेंथ है, ये तो लेंथ ही है, but what is this breadth? What is this breadth? Breadth is also a type of length only, yes or no? Breadth is also a type of length. ये एक तरह का लेंथ ही तो है, ये एक तरह का डिस्टेंस तो है। अब अगर मैं हाइट बोलूंगा तो हाइट भी तो मीटर में ही मेजर होगा, सेंटीमीटर में ही मेजर होगा, तो वो एक तरह का लेंथ ही हुआ ना। अब यहां पे देखो, मतलब मेरा जो एरिया है वो दो टाइम्स पावर किस पे डिपेंड करता है, लेंथ पे डिपेंड करता है। तो एरिया का यूनिट क्या हो जाएगा, एरिया का यूनिट हो जाएगा that is L two.
और एल का square. Okay, this is nothing but area का डायमेंशन। देखो मैंने एरिया को रिप्रेजेंट कर दिया in terms of length, area को मैंने रिप्रेजेंट कर दिया इन टर्म्स ऑफ लेंथ, और लेंथ क्या है? लेंथ मेरा फंडामेंटल क्वांटिटी है, मेरा बेसिक क्वांटिटी है। बात समझ में आ रहा है? तो ऐसी हमको सारी क्वांटिटी का, ऑलमोस्ट सारी क्वांटिटी का हम लोग को डायमेंशन देखना है। Okay, so let us start with a dimension. Okay, let us start with a dimension. एक एक करके सारा डायमेंशन देखेंगे और तुम लोग मेरी मदद करोगे। चलो, सो एरिया की हम लोग ने बात कर लिया। एरिया देखो, डायमेंशन लिखने के लिए ना दो चीजें पता होनी चाहिए, या फिर यूनिट या फिर उसका फॉर्मूला। अगर यूनिट पता है तो भी डायमेंशन लिख सकते हैं, अगर फॉर्मूला पता है तो भी डायमेंशन लिख सकते हो। तो दोनों में से कोई एक चीज तो गारंटी से याद होनी चाहिए। अगर नहीं याद है तो ट्राई कर लो, स्टार्ट कर दो, याद करना स्टार्ट कर दो हर एक चीज का। ओके चलो, सो एरिया, एरिया का डायमेंशन देखो, एरिया का यूनिट, अब यहां पे यूनिट का कहानी बताता तुमको। एरिया का यूनिट क्या होता है? Metre square. एरिया का यूनिट क्या होता है? Metre square. मीटर किस चीज को रिप्रेजेंट कर रहा है? मीटर रिप्रेजेंट कर रहा है लेंथ को। मीटर किस चीज को रिप्रेजेंट कर रहा है? मीटर रिप्रेजेंट कर रहा है लेंथ को। तो यहां पे डायमेंशन क्या आ जाएगा? यहां पे डायमेंशन आ जाएगा एल टू। और डायमेंशन को हमेशा क्लोज करते हैं स्क्वायर ब्रैकेट से, याद रखना। यहां पे ऐसा सर्कल, सर्कुलर ब्रैकेट मत डाल देना या फिर करली ब्रैकेट मत डाल देना, हमेशा square bracket, okay, square bracket use करना। ओके, ये एरिया की कहानी हो गई। देखो वॉल्यूम, अगर वॉल्यूम की बात करें तो वॉल्यूम, वॉल्यूम का यूनिट क्या होगा फटाक से तुम लोग बताओगे, that is metre cube. Volume का यूनिट क्या होता है? That is metre cube. अब मीटर क्यूब है, इसका मतलब क्या होगा? एल क्यूब, हाँ या ना? मीटर क्यूब है, इसका मतलब क्या होगा? एल क्यूब, मतलब एल थ्री टाइम्स डिपेंड कर रहा है, यस और नो? ओके नेक्स्ट, अब बात कर लो डेंसिटी की। देखो डेंसिटी का यूनिट क्या होता है? डेंसिटी का यूनिट से कर लो या फिर फॉर्मूले से कर लो, कोई प्रॉब्लम नहीं। देखो डेंसिटी का फॉर्मूला होता है mass by, mass by volume, very good, mass by volume. अब देखो मास का, मास किस पे डिपेंड करता है? मास तो मास पे डिपेंड करेगा, हाँ या ना? मास तो मास पे डिपेंड करेगा। अब नीचे देखो वॉल्यूम, वॉल्यूम का डायमेंशन ऊपर देखा है कि नहीं देखा है? देखो फटाक से, ये देखो वॉल्यूम का डायमेंशन दिख रहा है ना। व्हाट इज द वॉल्यूम का dimension? That is L cube, हाँ या ना? That is L cube. अब ये एल क्यूब को थोड़ा ऊपर लेके जाओ, ये डिनोम, देखो कोई चीज डिनोमिनेटर में अच्छी नहीं दिखती, ये, ये नियम है मैथ्स का, फिजिक्स का नियम है कि डिनोमिनेटर खाली लगता है ना तो अच्छा दिखता है। तो इसको अगर मैं डिनोमिनेटर से ऊपर लेके जाऊं तो क्या मिलेगा मुझे? मिलेगा एम वन, और ये ऊपर जाएगा तो इनवर्स हो जाएगा, that become L minus three, हाँ या ना? This is the dimension of density, this is the dimension of density. देखो डेंसिटी अब मैं डायरेक्टली बता सकता हूं कि डेंसिटी किस पे डिपेंड कर रही है, डेंसिटी डिपेंड कर रही है मास पे और डेंसिटी डिपेंड कर रही है लेंथ पे। तो ये, ये, ये फायदा है डायमेंशन का। डायमेंशन का फायदा यही है कि हम लोग किसी भी क्वांटिटी का, कोई भी बड़ा से बड़ा डिराइव क्वांटिटी लेके आओ, फोर्स लेके आओ, एक्सेलरेशन लेके आओ, मोमेंटम लेके आओ, पावर लेके आओ, वर्क लेके आओ, एनर्जी लेके आओ, वो सारे की सारी क्वांटिटी किससे बनी हुई है? फंडामेंटल क्वांटिटी से बनी हुई है। अब अगर वो फंडामेंटल क्वांटिटी से बनी हुई है, इसका मतलब ये है कि वो फंडामेंटल क्वांटिटी पे डिपेंड होंगी, और वो जो डिपेंडेंसी है वो कौन बता रहा है? वो डायमेंशन बताता है तुमको। कौन बताता है? डायमेंशन बताता है। ओके चलो नेक्स्ट वाला तुम्हारे लिए टास्क है। नेक्स्ट वाला फटाक से तुम लोग मदद करोगे मेरा, नेक्स्ट वाला तुम्हारे लिए। ओके चलो नेक्स्ट इज वेलोसिटी और स्पीड। वेलोसिटी और स्पीड, देखो वेलोसिटी और स्पीड की अगर हम लोग बात करें, सो वेलोसिटी और स्पीड क्या होता है? That is distance by time, that is distance by time. तुम लोग ने पढ़ा है, यस और नो? नाइन्थ टेंथ में पढ़ा है वेलोसिटी और स्पीड क्या होता है, डिस्टेंस बाय टाइम। देखो डिस्टेंस किस चीज को रिप्रेजेंट कर रहा है? डिस्टेंस रिप्रेजेंट कर रहा है लेंथ को, तो एल वन, हाँ या ना, क्या आ जाएगा? L one. देखो टाइम किसको रिप्रेजेंट कर रहा है? टाइम को, तो आ जाएगा टी वन। अब ये टाइम यहां पे अच्छा लग रहा है क्या? नहीं, कहां भेज देंगे? ऊपर भेज देंगे। ऊपर भेज देंगे तो क्या हो जाएगा जरा देखो, एल वन, एल वन ही रहेगा, टी क्या हो जाएगा? टी हो जाएगा माइनस वन। समझा? So this is the dimension of velocity, this is the dimension of velocity. Okay चलो एक्सेलरेशन का डायमेंशन बताओ। एक्सेलरेशन का डायमेंशन तुम लोग बताओगे, एक्सेलरेशन का डायमेंशन क्या होगा? एक्सेलरेशन का डायमेंशन, तो एक्सेलरेशन का डायमेंशन क्या हो जाएगा? देखो एक्सेलरेशन का फॉर्मूला क्या होता है फटाफट। अब देखो इसको फॉर्मूले से किए ना, अब इसको यूनिट से सॉल्व करते हैं with the help of unit. Acceleration का यूनिट बताओ फटाक से। एक्सेलरेशन का unit is metre per second square. बहुत बढ़िया, किसने आंसर दिया ये? फटाक से, बहुत सही आंसर है, that is metre per second square. देखो मीटर, ये एम है वो मीटर है, मीटर किसको रिप्रेजेंट करता है? मीटर रिप्रेजेंट करता है लेंथ को, तो एल वन आ गया, हाँ या ना? ये देखो ये क्या है? सेकंड, सेकंड किसको रिप्रेजेंट कर रहा है? सेकंड टाइम को रिप्रेजेंट कर रहा है ना, तो यहां पे आ जाएगा डिनोमिनेटर में क्या आ जाएगा? टी का स्क्वायर। अब ये सर स्क्वायर क्यों आया? फटाक से क्वेश्चन आ जाएगा दिमाग में, सर इधर स्क्वायर क्यों आया? क्योंकि यहां पे सेकंड में भी तो स्क्वायर है, है कि नहीं है? बात समझ आ रही नहीं समझ आ रही? देखो पहले इस चीज को ध्यान से समझो। ओके ये देखो ये मीटर पर सेकेंड स्क्वायर है, ये जो सेकंड है उसका पावर टू है ना, तो यहां पे टाइम का पावर भी तो टू हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा? बहुत बढ़िया। अब यहां पे देखो ये यहां अच्छा लग रहा है क्या? नहीं अच्छा लग रहा है। कहां पे अच्छा लगेगा? ऊपर अच्छा लगेगा। अब जैसे ही इसको ऊपर भेजेंगे क्या हो जाएगा? इनवर्स हो जाएगा। क्या मिलेगा मेरे को? मेरे को मिलेगा L one T minus two, हाँ या ना? That is T minus two.
So this is the dimension of acceleration, this is the dimension of acceleration. Clear? बात समझ में आ रहा है एवरीवन? बहुत बढ़िया। ओके चलो, सो, यहाँ पे हम लोग ने डायमेंशन देखा, ये सब बेसिक क्वांटिटीज हैं। ओके याद रखना, डिराइव क्वांटिटी मतलब सिंपल क्वांटिटीज। तो एरिया, एरिया का डायमेंशन है L2, वॉल्यूम का डायमेंशन है L3, डेंसिटी का डायमेंशन है M1 L minus three, velocity और स्पीड का डायमेंशन है L1 T1, एक्सेलरेशन का डायमेंशन है L1 T minus two. बात समझ आ रहा है? तो सबसे पहले ये नोट डाउन कर दो सारे बेसिक क्वांटिटी, वीडियो पॉज करके नोट डाउन कर लो। नोट डाउन हो गया, चलो बहुत बढ़िया। अब आगे बढ़ते हैं। ओके, अब हम लोग आगे बढ़ेंगे। अब देखो यहाँ पे कहानी क्या आती है, let us consider, let us consider a density of speed. देखो स्पीड की, uh, नॉट, uh, डेंसिटी, uh, डायमेंशन, तो स्पीड का डायमेंशन क्या है, व्हाट इज स्पीड का डायमेंशन? अब तुम लोग मेरे को बताओगे, हम लोग ने इसके पीछे वाले स्लाइड पे देखा है, फटाक से आंसर दो, दैट इज L one T minus one. अब कोई बच्चा आके पूछेगा सर ये मास पे डिपेंड करता है क्या? तो यहां पे कहीं मास दिख रहा है क्या? नहीं दिख रहा, यस और नो? यहां पे कहीं मास दिख रहा है क्या? नहीं दिख रहा, तो ये मास पे डिपेंड नहीं करता। अब मैं डायमेंशन देख के डायरेक्टली बता सकता हूं कि वो मास पे डिपेंड नहीं करता। बात समझ में आ रही है? हाँ, अगर तुमको और अच्छे से इलाबरेट करना है तो हम इसी चीज को क्या लिख सकते हैं, इसी चीज को हम लिख सकते हैं M zero L one T minus one, हाँ या ना? अब यहां पे एम जीरो लिखने से क्या पता चला? यहां पे पता चला कि मास पे डिपेंड नहीं करता, वो जीरो टाइम्स डिपेंड करता है, मतलब मेरा जो स्पीड है वो मास पे डिपेंड नहीं कर रहा। सेम मैं एक्सेलरेशन के साथ कर सकता हूं। देखो एक्सेलरेशन का डायमेंशन क्या था, हम लोग ने थोड़ी देर पहले देखा था, that is L two T minus, sorry L one T minus two, that is L one T minus two. Yes और नो? अब ये मास पे डिपेंड करता है कि नहीं करता मुझे जानना है, तो क्या करो, सिंपली इस चीज को हटा दो और यहां पे लिख दो M zero L one T minus two, हाँ या ना? समझा? दिस इज द एक्सेलरेशन का डायमेंशन। ओके चलो फोर्स, फोर्स का डायमेंशन कौन बताएगा मुझे? फोर्स का डायमेंशन फटाक से, फोर्स का डायमेंशन, फोर्स का मैं फॉर्मूला दे देता हूं। चलो फोर्स का फॉर्मूला तुम लोगों ने पढ़ा है, फोर्स का फॉर्मूला क्या होता है? Mass into acceleration. This is mass, this is mass, this is acceleration. तो what is the dimension of mass? Mass का डायमेंशन क्या होता है, कौन बताएगा? What is the dimension of mass? फटाफट। M1 sir, yes very good, that is M1। What is the dimension of acceleration? यहां पे लिखा हुआ है, यस और no? What is the dimension of acceleration? वहां पे लिखा हुआ है, क्या लिखा हुआ है देखो जरा, M0 L one T minus two. बहुत बढ़िया। अब यहां पे देखो m और m का बेस सेम है, बेस सेम है तो पावर ऐड होते हैं, वन प्लस जीरो करोगे आंसर क्या होगा, m one L one T minus two, M one L one T minus two. This is the dimension of force, this is the dimension of force. और मैं सजेस्ट करूंगा कि इस चीज को दिमाग में बैठा लो, इस चीज को रट लो चाहिए तो कोई प्रॉब्लम नहीं। देखो अगर कोई पूछे कि भाई फोर्स का डायमेंशन क्या है तो तुमको ये पता होना चाहिए, क्योंकि फोर्स का डायमेंशन सबसे ज्यादा यूज आने वाला है। देखो दो डायमेंशन मैं रटने के लिए बोलूंगा, एक डायमेंशन बोलूंगा फोर्स का रटने के लिए और एक डायमेंशन बोलूंगा वर्क का रटने के लिए। अगर फोर्स और वर्क दोनों रट लिया ना एकदम इजी हो जाएगा, याद रखना डायमेंशन एकदम इजी, ऐसे सॉल्व कर दोगे डायमेंशन। ओके तो चलो फोर्स का डायमेंशन देख लिया सब लोग ने, बैठा लिया दिमाग में। चलो अब देखते हैं वर्क का डायमेंशन, इसको ऊपर कर देते थोड़ी देर के लिए। चलो बहुत बढ़िया, यहां पे रख देता हूं। ओके चलो नेक्स्ट, अब हम लोग बात करेंगे वर्क की डायमेंशन की। ओके देखो वर्क का डायमेंशन क्या हो जाएगा, सो वर्क का डायमेंशन हो जाएगा, वर्क का फॉर्मूला क्या होता है तुम लोग बताओगे। चलो वर्क का फॉर्मूला फटाक से, that is force into displacement, हाँ या ना? Very good, what is force into displacement. चलो फोर्स का डायमेंशन थोड़ी देर पहले देखा था ना, बताओ फटाक से आंसर, फटाक से आंसर चाहिए बिना देखे। That is very good, M one L one T minus two, बराबर। What is displacement? Displacement is a type of length. Displacement एक तरह का लेंथ ही तो है और कुछ नहीं, हाँ या ना? So displacement is nothing but a length. तो यहां पे क्या आ जाएगा, यहां पे आ जाएगा एल वन, बराबर। तो देखो एल वन और एल वन बेस सेम है, पावर ऐड होगा, क्या मिलेगा, M one L two T minus two. This is the dimension. किसका डायमेंशन? वर्क का डायमेंशन। और ये दोनों डायमेंशन है, वो दोनों डायमेंशन एकदम रट लो, एकदम रट लो, क्योंकि ये दोनों डायमेंशन बहुत काम आने वाले हैं। ओके, मान लो अगर तुमको निकालना है पावर का डायमेंशन, मान लो let us take example of power का dimension, let us take example of power का डायमेंशन, तो क्या हो जाएगा देखो जरा, पावर का फॉर्मूला क्या होता है, what is power का फॉर्मूला? पावर का formula is work by time. Power का formula is work by time, yes और नो? तो देखो अब वर्क का डायमेंशन हम लोग ने निकाला हुआ है ऊपर, that is M one L two T minus two, हाँ या ना? और टाइम का डायमेंशन क्या होता है हमको पता है, टाइम का डायमेंशन is T one, हाँ या ना? टाइम का डायमेंशन is T one. तो अब ये टी वन ऊपर चला जाएगा, डिनोमिनेटर में अच्छा नहीं दिखता ना, तो टी वन को ऊपर लेके जाएंगे, क्या मिल जाएगा, टी माइनस वन। तो यहां पे देखो क्या मिल जाएगा, एम वन, यहां पे एल टू यहां पे टी माइनस टू, और ये जो टी है वो ऊपर जाएगा, टी माइनस वन हो जाएगा, माइनस वन इसके साथ क्या होगा, ऐड होगा कि माइनस होगा, जरा बताओ। यहां पे टी माइनस वन है, इसका आंसर तुम लोग बताओगे। चलो इसका आंसर तुम लोग के लिए होमवर्क है। इसका answer what is the dimension of power, ये सॉल्व करके what is the dimension of power comment करना है। देखो M one L two T minus two T minus one, what will be the dimension of power, इसको सॉल्व करके डायमेंशन ऑफ पावर क्या होगा ये तुमको कमेंट सेक्शन में बताना है। क्लियर, बात समझ में आ रही है एवरीवन? आई होप इतना डायमेंशन बताने के बाद तुम लोग का डायमेंशन क्लियर हो गया रहेगा। अब दुनिया का कोई भी डायमेंशन आने तो हम लोग लिख लेंगे, बस कंडीशन ये है, शर्त ये है कि ये जो बेसिक डायमेंशन है, इसके पहले वाला जो डायमेंशन हम लोगों ने देखा, ये सब, ये सब डायमेंशन हमको पता होना चाहिए। अगर ये सब डायमेंशन हमको पता है तो हम लोग दुनिया के किसी भी क्वांटिटी का डायमेंशन लिख सकते हैं, डजंट मैटर कौन सी क्वांटिटी हो, टेंशन लेने वाली कोई बात है ही नहीं। बात समझ में आ गया एवरीवन, क्लियर? देखो डायमेंशन बहुत बड़ा टॉपिक है, ओके। इसके बाद है डायमेंशन एनालिसिस, ओके, उसमें भी लगभग हमारा दो से तीन लेक्चर जाने का चांसेस हो सकता है, ओके। सो अगर तुम लोग ये चीज अच्छे से समझ जाओगे ना तो इसके बाद वाला जो लेक्चर आने वाला है ना वो बहुत अच्छे से समझ में आएगा तुम लोग को। अगर यहां पे कहीं कंफ्यूजन है ना तो पहले ही मुझे बता दो, यहां हम लोग वापस क्लियर कर देंगे कंफ्यूजन, फिर हम लोग आगे बढ़ेंगे, फिर हम लोग नेक्स्ट लेक्चर की तरफ बढ़ेंगे। क्लियर, बात समझ में आ गई एवरीवन? पक्का? चलो बहुत बढ़िया, ओके। सो तुम्हारे लिए होमवर्क है, सबसे पहले होमवर्क नोट डाउन करो, कहीं जाना नहीं है। देखो होमवर्क, सबसे पहला होमवर्क है, तो होमवर्क क्या है, तुमको एनर्जी का डायमेंशन बताना है। कौन सी energy? Kinetic energy, potential energy, okay, impulse, next is pressure. तो ये होमवर्क है तुम्हारे लिए, ये होमवर्क है तुम्हारे लिए, ओके। आई होप कि तुम्हारे पास इसका फॉर्मूला हो, ओके। अगर फॉर्मूला नहीं है, ढूंढो फॉर्मूला, सेल्फ स्टडी करो, कहीं से पता करो और डायमेंशन लेके आओ। नेक्स्ट लेक्चर में हम लोग डिस्कस करेंगे इसका, याद रखना इसका जो प्रॉपर्टी, इसका जो होमवर्क है वो हम लोग, जो डायमेंशन है वो हम लोग नेक्स्ट लेक्चर में डिस्कस करेंगे। क्लियर, बात समझ में आ गई? ओके चलो, सो जो डायमेंशन वाला टॉपिक है वो फिलहाल के लिए यहां रोक देते हैं। तुम लोग जाओ, वीडियो देखो, दो बार देखो, तीन बार देखो, इसको पढ़ो। अगर ये समझ में आ गया ना, सारा फिजिक्स समझ में आ जाएगा। ये चैप्टर तो एकदम स्मूथ जाएगा। अगर ये चीज समझ में आ गई ना, ये चैप्टर तो एकदम स्मूथ समझ में आ जाएगा तुम लोग को। ओके क्लियर? सो अगर वीडियो यहां तक देखे हो, ओके, वीडियो पसंद आ रहा है तो लाइक कर दो, कुछ सजेशन देना है, कोई क्वेश्चन है तो तुम कमेंट सेक्शन में फ्री हो, कुछ भी पूछ सकते हो, कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है। अगर यहां पे फर्स्ट टाइम आए हो, फर्स्ट टाइम वीडियो देख रहे हो, JR Tutorials पे फर्स्ट टाइम हो, तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना, सब्सक्राइब कर लेना क्योंकि बहुत बेहतरीन कंटेंट आने वाले हैं। यस और नो? ओके चलो, सो अगर हाँ, अगर तुमको पर्सनली, अ, टच पे रहना है मेरे साथ, अगर मुझे कुछ क्वेश्चन है पर्सनली मुझे पूछना है तो तुम लोग मुझे Instagram पे डीएम कर सकते हो, that is I Sanjeev underscore Pandey, okay, this is the, ये मेरा Instagram आईडी है, तुम लोग वहां पे डीएम करके कोई भी क्वेश्चन पूछ सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है मुझे। ओके चलो, सो आज का लेक्चर यहीं पे एंड करते हैं। आज के लिए बस इतना ही, that's it for today, thank you so much.